हेलो फ्रेंट्स मेरे चैनल में आपका स्वागत है फ्रेंट्स आज मैं आपके साथ शेयर करना जा रही हूँ एक सेकिंड पार्ट वीडियो है ये जो आप फ्रॉक देख रहे हैं ये मेरा फर्स पार्ट था मैंने आपको बताया था कि अगर आपने वीडियो देखी है ना तो मैंने आपको बताया था कि इसका मैं सेकिंड पार्ट भी लेके आऊंगी तो यहां पे फ्रेंट्स देखिए यह फ्रॉक हमने बनाया है तो इसका हम उपर का यहां पे एक जैकेट बनाने वाले हैं उपर से यानि आप कार्डिगन भी बोल सकते हैं या आप जैकेट भी बोल सकते हैं उसको तो इन दोनों को आप अलग लग भी पहना सकते हैं और आप एक साथ भी दोनों को पहना सकते हैं तो यहां पे देखिए यह हमने फ्रॉक जो है यह मैं पूरा आपके साथ step by step जो है शेयर कर चुकी हूँ तो अगर आपने नहीं देखा है तो प्लीज आप देख लीजेगा तो इसके साथ का ही अब मैं आगे जैकेट आपके साथ शेयर करना जारी हूँ तो फिर उसको हम आगे बनाना शुरू करेंगे तो चलिए फिर देखते हैं उसको कैसे हमने बनाना है तो फ्रेंट्स यहाँ पे अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज कर दीजेगा और वीडियो को लाइक और शेयर भी जरूर करना और अगर आपको कोई क्वारी हो कुछ पूछना हो तो आप कमेंट भी कर सकते हैं तो चलिए फिर आगे इसको बनाना शुरू करते हैं तो फ्रेंट्स यह देखे मैंने यहाँ पे यह वाइट कलर की बूल दी है इसके लिए उपरगी जैकेट में वाइट कलर की बिनाने वाली हूँ और यहाँ पर यह देखिए मैंने बर्दमान की blue bell बूल जो है वो इसमें मैं यूज कर रही हूँ इसको आपको दिखा रही हूँ कि मैंने कौन सा wool यूज किया था केवर फ्रेंड्स पैसिस करते हैं कि आपने wool कौन सा ही उसकिया है तो यहाँ पे मैंने बर्दमान ब्लू बेल निटिंग यान जो है मैं इसमें ये यूज़ कर रही हूँ इसको आप 9 नमबर और 10 नमबर सलाईयां पे बना सकते हैं और बहुत अची बूल है ये सॉफ्ट है तो यहाँ पर फ्रेंट्स देखिए मैंने यहाँ पे ये अपनी सलाई पे फंदे डाले हैं तो मैं आपको ये बताना जारी हूँ उसमें भी मैंने ऐसे ही डाला है और इसका वीडियो भी मैं डाल चुकी हूं अपने चैनल पर अगर आपको देखना होगा तो आप देख सकते हैं वहां से तो यह मैं अभी 10 नंबर स्लाइएं पर डाल रही हूं बाद में मैं इसको 9 नंबर पर शिफ्ट कर दूंगी उपर का गला जो है किमें 10 नंबर पर यहां पर बना रही हूं यहको कारडिगन है हमारा यह 2-3 साल तक के बच्चे का है बर यहां पर गला जो है मैं यहां पर थोडा आप ध्यान से देखिए गा कि इस गले मैंने इनको बुना है यह देखेगा और दस नमबर में इसके लिए यूज कर रही हूं तो यह फिर आगे चलिए इसको बनाना शुरू करते हैं अभी हम सीधी साइड पे हैं और तीन सलाइया मैंने इसमें बना ली है तो उसके बाद मैं इसको यहां से अब आगे आपके साथ जा रही हूं तो यहां पर फिरंट्स देखे मैंने यहां पर बॉर्डर बना लिया यह यह उल्टी-उल्टी सलाइयों का बॉर्डर है जिसमें यह चार बीड्स की लाइने बनाई हैं एक दो तीन और यह चार उसके बाद हमने यहां पर फंदे जो हैं वो डिवाइड कर लि तो यह मैंने पट्टी के लिये हैं यहा पर निकитесь साथ फंडे यहां बॉटन बना लिए है तो यहां बना यहां पर गुज़ाया इक बॉटी Greek एनिक बना aparece रेकी एनिक अंveле तो यहाँ पर यह मैंने जो इसके हिस्से किये हैं वो आप यहाँ पर देखेगा यहाँ पर जैसे यह front part है दोनों तरफ से तो front part में मैंने 7 फंदे बटन पट्टी के हैं दोनों तरफ को 7 फंदे बटन पट्टी के लिए छोड़े हैं उसके बाद आगे साथ फंदे जो हैं, वो हमने यहाँ पर रखे हैं, फ्रंट पार्ट के लिए, यह फ्रंट पार्ट के साथ फंदे यहाँ पर हैं, उसके बाद यहाँ पर आगे लिए हैं हमने साथ फंदे बाजू के, पीच में हमने दो फंदे लिए हैं, रैगलोन कटिंग क बाजria के लिए जिसमें हमने फंदे बढ़ाने हैं यह दो फंदे उसके लिए है और यहां पहे देखें एक तो तीन चार पांच चे और यह सात यह सात फंदे आगे हमारी बाज्व!" के लिए हैं, उसके बाद फिर से इहां पर फंदे 20 फंदे हैं बीचमें यहां पर यह है落़ोग वाले स्टिछ में देखें, तो यहां यह 20 फंदे पिछले पले के हैं उसके बाद फिर से 2 फंदे हमने यहां पर raglone stitch के रखे हुए हैं जो कि दोनों तरफ हमारे जाएंगे इसमें 2 फंदे यहां पर रखे हैं उसके बाद फिर से 7 फंदे बाजु के हैं रेगलाउन स्टिच के बाद 7 फंदे बाजु के और फिर से यहां पे यह टोटल 14 फंदे हैं जिसमें 7 फंदे बटन पटी के हैं और 7 फंदे आगे यहां पर फ्रंट पार्ट के हैं तो बीच में दो फंदे यहां पर रेगलों स्टिच के भी हैं तो यहां पर यह इस तरीके से हमने इसको डिवाइड किया है तो यहां पर चलिए फिर फ्रेंट्स आगे इसको बनाना शुरू करते हैं तो यहां पर मैंने यह स्टार्ट किया है इसके जो यह साइड वाली हमारी किनारी रहेगी बहुत अच्छे सरीके से गोल गोल आए तो इस तरह से बनानी है हमने जब हम यह इस साइड वाली सलाई बनाएंगे उल्टी साइड वाली तब हमने इन फंदों को नहीं बुनना जो फंदे उनको नहीं बुनना और धागा जो है इस तरफ को हमने मोड़ लेना है अब आपने क्या करना है कि यह जो दो फंदे है न इनको इस तरह से हमने दोनों को एक साथ बैक लूप से बुनना है इस तरी Chenka से और ऐसे लेते हुए अब धागा जो है अपनी को हम ऐसे सिधा सिधा बुनते जाएंगे मैं इस स्वेटर को ऐसे प्लेन बुन रही हुआ कि दोनों साइड से सिधा सिधा बुनूंगी ताकि इसमें ऐसे बीट्स की लाई नहीं आएं बस तो यहाँ पर यह बटन पट्टी के फंदे हैं दो चार छे और यह साथ साथ फंदे जो हैं वो बटन पट्टी के हैं उसके बाद हम यहाँ पर एक डिजाइन डालने वाले हैं इस जगह पर तो उसमें दो फंदे मेरे उल्टे आएंगे अब हम दागा पीछी करेंगे और यहाँ पर तीन फंदे सीधे बुनेंगे एक तो यह तीन यह थोड़ा सा डिजाइन डालूँगे मैं यहाँ पर तीन फंदे सीधे धागा अपनी साथ को करूँगी दो फंदे यहाँ पर उल्टे अब यहाँ पर यह जो मारकर है ना इसको अब हमने हटाना है और यहां पे हमने यह जो अपनी जो यहां पे रेगलोन जो यहां पे इंक्रीज है वो यहां पे करनी है तो आगे कि यह जो दो फंदे है न इनके उपर हमने यहां पे जाली डालनी है तो यहां पे देखिए दागा ऐसे अपनी तरफ को करते हुए इ अपनी साइट को करना है और आगे के भी यह जो साथ फंदे हैं इनको हमने सीधा बुनना है यह हमारे बाजू के फंदे हैं इसी तरह से दो जालियं डाल दी यहां पर एक हमने यहां पर डिजाइन डाला है और यह हमने दो जालियं डाल दी यहां पर इसी तरह से यहां हमने डिजाइन स्टार्ट कर दिया है यह तो यहां पर फ्रेंट्स देखिए यह हमने यहां पर एक बार यहां पर इंक्रीस कर लिया है यहां प बढ़ाने हैं तो यहां पर देखिए यह जाली के बाद यह दो फंदे बीच के इंक्रीज के हैं और दो चार चे और यह साथ यह बाजू के फंदे हैं और यहां पर फिर से हमारी यहां पर जाली आएगी अब हमने back part के फंदे जो हैं वो उसके साथ increase करना है तो यहां पे देखे रेगलोन increase है यह रेगलोन से फंदे बढ़ाना है तो एक फंदा यहां पे बढ़ गया और बीच के दो फंदे हम यहां पे सीधे बुनेंगे फिर यहां दागा अपनी तरफ को करेंगे और आगे के बीच फंदे जो है उनको इसी तरह से सीधे बुनेंगे एक जाली डालते हुए ये बहुत सिंपल वाली जो फंदे बढ़ा रहा हैं बहुत सिंपल से हैं इस तरह से बहुत सारी डिजाइन आते हैं रेगलोन वाले लेकिन ये बहुत ज़्यादा साथी और सिंपल है इसमें तो अगले मारकर तक हम ऐसे बुनते हो जाएंगे यहां पर हमारे जो है दो चार छे यहां पर साथ ये बाजू के फंदे हैं और इसकी रेगलोन जो आएगी वो यहां पर आएगी तो इस मारकर तक हम ऐसे सीधा बुन लेंगे और मारकर को इस साइड को कर देंगे और अब हम हटा भी सकते हैं अब धागा अपनी साइड को करना अगले दो फंदे थाटको करेंगे फिर जाले डालेंगे पर एसी सीधे बुन लेजेंगे अगे इस तरह से यह हमने बुन लिये उसके बाद तो अब मार्कर को हम इधर करेंगे और यहां पे दो फंदे एक जाली डालेंगे और दो फंदे जो हैं वो उनको सीधा बुनेंगे दो फंदा को सीधा बुन दिया अब आगे फिर से हम यहां पे जाली डालेंगे एक ऐसी करते हुए क्योंकि आगे जो फंदे है ना इन पे हमने डालना है डिजाइन तो ये ऐसे इनको दो फंदे हमने उल्टे बुने तागा पीछे किया तीन फंदे सीधे बुने और फिर दो फंदे उल्टे बुने और आगे के साथ फंदे जो हैं उनको हमने सीधा सीधा बुन लेना है यह जो है ना लास्ट वाले दो फंदे इनको हमने नहीं बुनना इनको हम ऐसे ही सिलाई पे उतार लेंगे अब यहां से हम पीछे मुट जाएंगे दूसरी सिलाई में है तो यहां पर यह जो-दो फन्दे है ना इनको हमने उस सेड़ से ऐसे बंगे दो साथ लेंगे ताग आपनी साइड को करेंगे अब एक फंदर जो है आगे वाला इसको शीधा इससे बुन देंगे तो यहां पर घक्टां वह यहां पर बढ़ गया अब आगे के जो यह हो गए हमारे एक तो तीन चार यह पांच छे और यह साथ यह साथ फंदे बटन पट्टे के इसी तरह से चलेंगे अब यहां पर देखिए यह जो आगे के दो फंदे है ना इनको तो हमने सीधा यह बुनना है यह हमारे डिजाइन के फंदे हैं यहां पर धागा अपनी साथ को डिजाइन बनाया था उसी तरह से इस साथ भी चलेगा यह अब यहां पर दो फंदे सीधे आगे के अब यह जो रैगलोन कटिंग वाले फंदे हैं यह हमारे आएंगे यहां पर इस राएंगे यह जाली वाला फंदा जो है यह सीधा आएगा जो बीच के यह दो हमारे सीधे सीधे चलेंगे इसी तरह से बाकी फंदे हमारे उल्टे उल्टे चलेंगे इसी तरह से अब यह मारकर हम अटा देंगे यहां पे और मारकर हम दूसरी साइड को लगाएंगे अब बाकी फंदे सीधे सीधे बुनेंगे क्योंकि उल्टा उल्टा ही है सारा स्वेटर हमारा सिर्फ डिजाइन डिजाइन को हम सीधा उल्टा करेंगे बस अब अब यह 12 दो पंद में हैं इनको हमने विल्टा है राग लोगार्व स्टिच के अब यहां पे ना हमने यह जो हमारी यहां पे रेगलोन स्टिच आ रहे हैं यहां तक हमने इसको बुनना है उसके बाद हम आगे थोड़ा सा चेंज करेंगे यह अब यह दो फंदे हैं इनको उल्टा बुनना है यह जो फंदा है इसको हमने इससे उल्टा बुन दिया इसके बाद का हम एक फंदा यहां पे यह उल्टा बुन लेंगे इस तरह से और उसके बाद हम यहां पे लगा देंगे एक मारकर अब यहां से हम वापस मुट जाएंगे यहां पे देखें यहां से वापस मुट जाना है इस फंदे को उतार लिया हमने और यहां से यह जो हमारा जाली से बड़ाओ फंदा है इसको हम ऐसे बुन लेंगे और आगे हम फिर जाली डालेंगे तो यह जो दो फंदे हमारे जा रहे है न इनके साथ ही हमारे रेगलोन ऐसे चलेगी इस्टिच दो फंदे सीधे ये दो फंदे सीधे ही रहेंगे उसके बाद आगे के फंदे के साथ हम ऐसे चाली डाल देंगे और बाकी के सारे फंदे आगे तक जो यहां पर यहां पर भी मैं एक मारकर लगाने वाली हूँ जो यह सीधे फंदे आये हैं इसके बाद हम यहां पर एक फंदा बुनेंगे और यहां पर लगा देंगे हम मारकर आगे का जो डिजाइन है यह वाला उसको हम यह जाली का फंदा है उसके बाद का एक फंदा बुनेंगे और यहां पर एक मारकर लगा देंगे तो यह हमने मारकर लगा दिया यहां तक अब हमने इसको ऐसे बुन लेना है आगे तक अब यहां पे दिखिए फिर से हम यहां पे आगे रैगलोन स्टिच के पास तो यहां पर फिर हम फंदा पढ़ा लेंगे ऐसे करके और दो फंदे सीधे बुन लेंगे आप फिर यह जो फंदा है इसके पहले ही हम यहां पर जो फंदा बढ़ेगा उसको आपने आगे की उसमें शामिल कर देना है क्योंकि वो आपका आपके पार्ट्स में शामिल हो जाएगा ना बढ़ेगा फंदा और वो जो दो फंदे चले हुए हैं उन दो फंदा को हमने ऐसे यह रखना है यह देखे इस तरह से फिर यहां उनी दो फंदों के साथ हमने जाली डालें दोनों तरफ यहां पर देखे फिर यहां पर जाली डालेंगे और यह जो फंदा है इसको अब हम ऐसे बुन लेंगे और इसके बाद यहीं से हम उड़ जाएंगे वापस और इसको ऐसे उतार लेंगे और आगे के जो फंदे हैं उनको ये दो फंदे है ना इनको अब हमने ऐसे बुन लेना है सीधा जाली से बड़ा वो फंदा सीधा बाकी ये जो दो फंदे हैं इनको उल्टा बुनना है आपने और फिर अम ये पीछे करेंगे तो इनको हम फिर बाकियों को इसी तरह से सीधा से दबुनते हुए जाएंगे अब फिर देखिए इस मारकर के पास आगे तो अब ये मारकर हटा के एक फंदा हम यहां पर बुन लेंगे आगे को एस करके इक फंदा हमने बुझ लिया अब यहां परrix उपर न फिर से मारकर लगा देंगे आप की लिए मारकर आसे पहरान के लिए लगाएंगे ताकि हम यहीं से बाप्पस मूट जाएंगे जो विरे डेजाइन के दो उल्टे फंदे हैं न उन हमने ऐसे यह उल्टा-उल्टा बुनना है तो एक को बुनना नहीं है जो हमने अभी उतारा उसको नहीं बुनना और यहां पे देखे यह हमारे यह पट्टी के फंदे है ना तीन तो पांच तो साथ तो उल्टे फंदे तीन सीधे फंदे और दो उल्टे फंदे उसके साथ जो जो जाली से बढ़े रहे है ना, उनको उल्टा-उल्टा ही बुणना है, सोरी सीधा सिदा बुणना है, और जो वो दो ही फंदे हमने यहाँ पे उल्टे बुनने हैं, जो डिजाइन के साथ के हैं, पाकि ये देखिये, यहाँ पे अब सीधी साइड पे है न, फंदे सबने न न में बसारे आपके बहणता सीसिमें नोगा कि यहां जी हनुनगा कि कि वर रेắखे ाक बुनेλη के ऐगा जो पॉलते हैं और आगेहीं हें तो रेकशी आएगा तो अब हम ऐसे ही बुनेंगे आगे तक जो आपके दो सीधे फंदे आएंगे रेगलॉन स्टिच के उनके इधर उदर आपने जाली डालनी है दोनों दरफ जिस से आपके फंदे बढ़ेंगे और बाकी सारे फंदे आपने ऐसे ही बुनते हुए जाना है तो देखे फिर एक बार यहां पर पता देती हुँ यह दो सीधे फंदे है ना अब तो अच्छे से दिखने लगे हैं तो इनको आपने ऐसी बुनना है धागा अपनी साइट को करना है अब फिर एक यहां पर जाली डालनी है ये उल्टी साइट पर आपने ध्यान रखना है कि ये दो फंदे आपके उल्टे होने चीए सीधी साइट से सारा आप सीधा से दई बुनते हो जा रहे हैं हैं तो इसी तरह से मैं अगले मारकर तक बना लेती हूं harm के पास आगे तो इस मारकर को आट आएंगे और एक इ paints इसको अब हम ऐसे बना लें dok फिर मारकर यहां पे लगा देंगे को और यहां से वापिस मुढ जाएंगे यह और यह इस फंदे को ऐसे उतार लेंगे इसको ऐसे उतार लेंगे और आगे का एक फंदा सीधा है यह डिजाइन के फंदे हैं बाकि भी सारे ऐसे सीधे सीधे जाएंगे अब आगे जो रेगलोन स्टीच वाले दो फंदे हैं यह दो फंदे यह हमने उल्टे बुनने हैं फिर से यह आप थोड़ा ध्यान रखेगा बाकि सारे फंदे हम सीधे सीधे बुनेंगे इस साइड हमें कोई जाली नहीं डालनी सीधी साइड से ही हम जाली डालेंगे हमने फिर से यहां पर जब आ जाना है ना फ्रेंट्स तो फिर यहां पर देखे यहां पर हमारे यह तीन फंदे हैं इन तीनों को अब हम बुन लेंगे क्योंकि यहां पर डिजाइन डिजाइन आएगा ना यहां पर तो यह तीनों को हम अब हम बुन लेंगे मारकर जो है वो और मनें यहांपे सीधा बुन लेना है इस तरह से यह हमर डिजाइन के फंदे हैं अब और मारकर को यहांपे लगाएंगे और यहां से वापस मुट जाएंगे और आप यह जिद पंदे ना फ्रेंट्स लासट वाले संदे को ठाके और दो के ओपर से पास कर देंगे अब पहले फंदे को सीधा बुन लेंगे अब धागा अपनी साइड को करेंगे और अगला फंदा भी सीधा बुन लेंगे एक हम यहाँ पे जाली डाल देंगे और आगे के दो फंदे हम उल्टे बुनेंगे दो फंदे उल्टे बाकी फंदे सीधे यहां पे जो यह दो फंदे चल रहे हैं इसके बगल में यहां पे जाले जालेंगे यह हमारे फंदे जो हैं ट्रीस हो रहे हैं यां बढ़ रहे हैं पकि सारे फंदे जो हैं को इसी तरह से बुनते हो चले जाएंगे तो अब हम इसी तरीके से ना दूसरी साइड को भी चल रही है ना इसके बाद शॉट रोज खतम हो जाएंगी तो डिजाइन हमारा अच्छे से दीखने लग जाएगा लेकिन शुरू तो यहीं से करना है ना इसलिए तो यहां पर बैक पार्ट की जो शॉट रोज है वो अब खतम हो जाएंगी दो दो स्लाइयों के बाद तो बा उसके पास आगे हम तो मारकर मैंने अभी हटाया है यहां पे यह तीन फंदे हैं हमारे तो यह तीसरे फंदे को हम इस तरह से करेंगे यह उल्टे फंदे हैं यहां पे पहले तीसरे फंदे को उठाया दो के ओपर से पास कर दिया अब यह दो फंदे बचके तो इनको हमने ऐ पुना उसके बाद एक सीधा बुना फिर धागा अपनी साट को किया यहां पर यह इसके ओपर से जाली बनाते हुए एक फंदा सीधा बुन दिया तो ऐसी हमारे यह तीन फंदे यहां पर जो बन गए अब इसके बाद हम फिर यहां पर लगा देंगे मारकर और यहीं से हम इसे उतार लेंगे और बाकी जो दो फंदे हैं इनको ऐसी उल्टा बन लेंगे और जो दो फंदे हैं ये सीधे चल रहे हैं इनको सीधा बनेंगे डिजाइन के हैं ये सीधे हैं बाकी फंदे बाकी भी फंदे हमारे ऐसे सीधे सीधे आएंगे आगे जो रेगलोन स्टिच है उ यहां पर अगले मार्कर तक मैं एसे बुन लेती हूँ। यह तीन मार्कर तक बुन लेती हूँ। यहाँ पर फिर लगा देंगे यहाँ पर यहीं से अब हम बाप Better Society चाहेंगे यह ae को सीचिफ करेंगे और इसको उल्टा बुन लेंगे तहगा पीछे करेंगे आगे के तीन फंदे सीधे बुनेंगे इस तरह से 3 फंधे सीधे ये हमारा डिजाइन ही डला भी एक बार तो इसी तरह से आगे के जो यह ज़तने फंधे आपको दिख रहे हैं ये सारे उलटे आएंगे इस साइट को और उसके बाद यहां पर यहां जाली डलेगी दो फंदे सीधे आएंगे बस इसे तरह से next marker तक हम ऐसी ही बुनते हो चले जाएंगे अब फ्रेंट्स देखिए आगे marker के पास तो marker को यहां से हटाएंगे और अब यह जो दो फंदे है ना यह हमारे यहां पर यह ऐसी दागा अपनी साट को करके इन दोनों को हम यहां पर उल्टा बुन लेंगे अब हम यहीं से ही वापस मूट जाएंगे अब हमने यह जो पट्टी के फंदे हैं यह यहां पर इनको एक साथ बाद में बुनेंगे तो marker को अब हम हटा देंगे और उल्टी साट वाली सारी सलाई को अपना complete कर लेंगे तीन फंदे उल्टे हैं आगे के दो फंदे सीधे हैं इनको सीधा बुन लेंगे तो यह डिजाइन वाले फंदे इस तरीके से हैं बाकी फंदे आपके वैसे चलेंगे जैसे हम वैसे बुनते आ रहे हैं तो इसी तरह से आप यहां पर इस marker तक ऐसे बोन लेते हैं आगे तक फिर आगे बताते हूं आपको तो यहां पर देखिए ętि से मारकर भूंते हैं यहां से और आगे जो बटन पटमिकिते हैं उनको अब आपको बनने तक सब्से पहले बार आपको बताए थे तो ऐसे सिधा से दब उनेंगे इनको, इसी तरह से बुनते हुए जाएंगे, अब ये दो फंदे हैं, इसके पहले हम इसको मोड लेंगे धागे को अपनी साइड को, और लास्ट वले दो फंदे इनको ऐसे उतार लेंगे, अब यहीं से हम वपिस मोड जाएंगे, और यहाँ स यहां पे तो कहई कर दिया अब अपनी साइड को करना है और यहां पे जाली डालते हुए अगला एक फंदा सीधा न बुन के इस bells जी पर करना है तो यहां पे देखिए दो फंदे उल्टे हैं अब धागा हम पीछी करेंगे अब यहां पे design डलेगा हमारा तो यह तीसरा फंदा है यह तीन फंदे है तीना मैसे last ओला जो फंदा है उसको उठा के ऐसे दो के ओपर से पास कर देंगे एक फंदे को सीधा बुनेंगे और धागा अपनी साइट को करेंगे इस एक जो बचा है उसके साथ जाली डालते हुए एक फंदा सीधा बुनेंगे तो इस तरीके से हमारा ये डलता चला चाहिए का design कि ही दागा आगे करेंगे दो फंदे फंदे ने और सीधी साइइड से और सीधी साइड से उल्टे बोन दो फंदे सीधे बुन दिये फिर धागा अपनी साइट को एक जाली डालते हुए बाकी के सारे फंदे सीधे सीधे बुनने हैं तो यहां पर बस यही धियान रखना है कि सीधी साइड से दो फंदे यहां पर उल्टे हैं और इस तीन फंदे सीधा के बाद फिर यहां पर दो फंदे उल्टे हैं बाकी सारे फंदे हम सीधे से देगुनते जा रहे हैं यहां जाले जुरूर डालनी है और उल्टी साइड पर आपकी ये दो फंदे उल्टे आएंगे, यहां पर ये दो फंदे उल्टे आएंगे, और यहां पर जो है, ये जो डिजाइन के तीन फंदे हैं, ये उल्टे आएंगे, बाकी सारे फंदे आपके सीधे सीधे आएंगे, अब इस लाई पे सीधी साइड पे आपने जाली डालने जो इनको डिवाइड किया है अलग-लग हिस्सों में उसके हिसाफ से किया है और अब मैंने इसमें सलाइयां चेंज कर ली है मैं 9 नमबर सलाइस पे लगा दी है क्योंकि धागा हमारा थोड़ा सा मोटा है इस तरह से पहले बॉर्डर बॉर्डर मैंने 10 पे बुना था उसके बाद मैंने यह इस तरह से 9 पे लगा दिया है तो अब हम इसी तरह से इनको बुनते चले जाएंगे तो आगे तक मैं यहां डिजाइन एक बार आपको बता देती हूं और बॉर्टन पटे का यहां पे बता देती हूं तो काज हमने यहां पे बना लिया है अब काज जो है वो होल जो है वो बहुत देर बाद आएगा तो उसका हम ध्यान रखेंगे और ऐसे ही अब हम बुनते चले जाएंगे और फंदे अमारे बढ़ते चले जाएंगे इसमें यहां पे अब हमने बटन होल बनाना है तो आप जितनी दूरी पे आपने बनाना है आप उसी साब से देख लीजेगा मैं यहां पे दस लाइनों के बाद यह बना रही है ना यह लाइने बीट्स की यह दस लाइनों के बाद यहां पे बटन होल बना रही हूं तो यहां पे देखिए हमने यहां पर रखने है चार फंदे, यहां तो चार फंदों की बीच में यहां पर बटन होल बनाना है, यहां पर, तो एक फंदे को हम सिंगल ऐसे बुन लेंगे, उसके बाद, एक फंदे को हमने ऐसे बुन लेना है, उसके बाद, दो कहां यहां पर एक कर देंगे, फिर यहाँपर धागा अपनी साइट को करते हुए दो ऐसे जाली डालेंगे इस तरीके से जब हम सिंगल बटन होल बना रहे हैं तो इसे बनाना है और कभी डबल बटन होल बना रहा हो ना बड़ा वाला जैसे बड़े बड़े बटनल्ट लगाना होते हैं न जिसमें लेकिन चिन फ्रेंट्स को नहीं आता ना उनके लिए मैंने यहां पर शेयर कर दिया है क्योंकि क्या होता है ना बहुत सारे विगनर्स भी होते हैं जो पहली बार मेरे चैनल पर आये हैं और नय नय बनाना शुरू कर रहे हैं उनके लिए थोड़ा मुश्किल रहती है इसलिए यहां पर शेयर करते हैं कि बटन होल हम कैसे बनाएंगे तो यह जो हमने होल बनाया है इसको इस तरीके से बुन लेंगे और यहां पर देखे बटन होल यहां पर क्रेट हो गया हमारा जो जाली हम बनाते हैं वैसे ही बटन होल बन जाता है तो यह यहां पर बटन होल इस तरी यहां पर हो गया है यह देखिए इसको थोड़ा सा यह हमारा देखिए इस तरीके से बनता रहा है इस तरह से तो यह हमारा तीन इंच के गरीब बन चुका है यहां पर यह 4 इंच के करीब हो गया है हमारा तो यह हमने टोटल बनाना है 6 इंच यहां से 4 इंच के करीब हो गया है तो इसको हमने 6 इंच बनाना है तो अब हम ऐसे ही बुनते हुए जाएंगे और फंदे हमारे बढ़ जाएंगे तो चेंज बनाने के बाद फिर मैं आगे आगे आपको बताती हूँ कि किस तरह से हमने इसके फंदों को डिवाइड करना है तो यह इस तरह से हमारा यह दिखेगा फ्रेंट्स यह दिखे यहाँ पर तो देखे फ्रेंट्स इसकी जो लेंट है वो अब करीब करीब चेंज के करीब होई चुकी है तो अब जैसे हम इदर से उदर को जाएंगे फिर से एक दो सलाईयां से बीच में लगेंगी तब भी जो एक आदी सलाईयां से बचकी होगी वो भी कंप्लीट हो जाएगी लेकिन अब हम और फंदे बढ़ाएंगे न तो बहुत ज़्यादा फंदे हो जाएंगे बच्चे के हिसाब से तो अब हमने इसका क्या करना है कि जैसे यह हमारी यहां से लेंथ कंप्लीट होगी उसके बाद आगे जो बाजू है हमारे इसके वो हम यहां पे बनाना शुरू करेंगे तो यहां से फ्रेंट यह इस जगा से बनाते हुए हम यहां तक जाएंगे यहां तक जो यह वाला फंदा है ना देखिए दो फंदे हैं एक को हम बाजू में ले लेंगे और एक फंदे को इधर फ्रेंट की तरफ ले लेंगे जो हमारा फ्रेंट साइड है इसकी साथ और एक जो है इसको बाजू के साथ है से ले लेंगे इस तरीके से ही हमने इसको बनाना है तो मैं यहां से लेके न यहां से बनाना शुरू करती हूं और यहां तक आती हूं वो अभी इनी इसी सलाईयों पर बनाऊंगी और फिर इसी पर यह वाले जो है पाजू जो है वो तो अब हमने बाजू को इसी तरीके से बनाना शुरू देखिए हमने ये फ्रंट पार्ट को इस सिलाई पर ऐसे ले लिया यहां तक और यह देखिए यहां पर एक फंदा हमने इदर को छोड़ दिया और एक फंदा हमने इसके साथ यहां पर ले लिया तो अब हमने यह जो सिल अब मेंने यहां फंदा नहीं बढ़ाया है ठीक है अब इस सलाई पे हम यहां बुनाई शुरू कर देंगे आगे जो फंदे हैं इनको simple बुनना है और ये वली जो सिलाई है इसमें अच्छे तरह से फंदों को ऐसे ले लेना है और इसको नीची की तरफ को ऐसे कर देना है ताकि फंदे हमारे इसमें से निकलेना और इनको ऐसे बनाते हुए हमने आगे तक चले जाना है अब हमने ये फंदे सिलाई पे ले लिए यहां से भी ये देखेंगा एक फंदा हमने इदर मे ला लिया इसके साथ और एक हमने बैक पार्ट के लिए छोड़ दिया तो इसको भी हम ऐसे खीच देंगे और अब हमने इन ही फंदों को यहां पे बुनना है तो एक बार मैं ये कॉंट करके आपको बताती हूँ कि यहां पे कितने फंदे हैं हमारे पास ये फ्रेंट्स टोटल 57 फंदे हैं हमारे पास बाजू के 57 फंदे इसमें हमारे पास आये हैं ठीक है तो अब हमने इनको बुन लेना है ये फंदे हमारे ले काफी है तो frill में वो आपके साथ यहां पे share करूंगी तो इसको मैंसे बुन लेती हूं फिर बाद में आपको frill जब बनने वाली होगी ना इसकी length complete होने पे तो उस टाइम आपके साथ यहां पे share करूंगी तो friends देखिए यह बाजू की जो लेंथ है वो हमारी complete हो चुकी है तो यहां पर न यह इस बाजू की लेंथ हम थोड़ी कम रखेंगे दूसरी sweater से इसमें आगे हमने फ्रिल बनानी है तो इसकी लेंथ जो मैं यहां पर 9 इंच रख रही हूं और यह देखिए इसकी लेंथ जो हमारे 9 इंच आई है उपर से गले की पट्टी के पास से यहां तक 9 इंच है और इसके बाद हम यहां पर 1.5 इंच के करीब हमारी फ्रिल आएगी तो इतनी लबी यह बाजू आएगी और फ्रिल के साथ हम बिल्कुल हाथ पर गिरने वाली बाजू नहीं बनाएंगे थोड़ा सा पीछे ही रखेंगे इसक मैंने एक यह बना के रख ली है आपके अंदाजे के लिए तो यहां पर देखे फ्रंट से इस तरीके से इसको बनाया है तो टोटली ना यह यह फ्रिल में अभी आपको सिखाने वाली हुए यहां पर लेकिन यहां पर आप लेंध इसकी देख लीजिए यह 11 इंच हमारी यह बाजु जो है यह आई है तो यह सई रहेगी क्योंकि बहुत ज़्यादा आगे आएगी ना तो फ्रिल जो है वो हाथ पे ज़्यादा गिरेगी इस करके हमने इतनी ही बाजु यह बनाने है और इसकी यहां से जो लेंध है जो आर्म के यहां नीचे से जो लेंध है वो है यह आप चलिए मैं आपको फ्रिल बनाना बता देते हूं यहां पर कि कैसे हमने इसकी फ्रिल बनाने हैं तो यह हमारी फ्रेंट साइड है और फ्रेंट साइड से ही हम फ्रिल जो है वो स्टार्ट करेंगे यहां पर तो एक चीज और है फ्रेंट्स यहां पर देखिए मैंने इसमें यहां तक सीधा बुना थोड़ा सा इतना सीधा बुना है यह है हमारी एक तो तीन चार पांच छे साथ आठ नो तस क्यारा क्यारा यानि टोटल बाइस सिलाईयां जो है टुन टू रोज जो हैं वो हैं बिल्कुल सीधी बुनी है यहां से उसके बाद मैंने इसमें थोड़े फंदे घटाई किये हैं हार तीसरी स्लाई में यहां पर फंदे घटाना शुरू किये हैं तो यहां पर जो हमारे फंदे हैं वो हैं 48 इसमें 48 स्टिच चो हमें यहां पर रखे हैं तो यह आपकी मर्जी है अगर आपने और इसमें पतली बना तो आप अपने अंदाजे से अपने बच्चे के हिसाब से आप रखतीजिए अगर आप छोटे बच्चे का बना रहे हैं तो इसमें क्योंकि वह यहां पर भी हमारे कमी फंदे आएंगे ना उपर तो जब हम उपर से घटाई स्टार्ट कर देंगे तो नीचे को हमारे फंदे यहां पर कम ही रह जाएंगे तो यहां पर चलिए अब फ्रिल बनाना शुरू करते हैं तो यहां पर हम सीधी साइड से यह फ्रिल जो है वह स्टार्ट करेंगे तो यहां पर देखिए पहले फंदे को हमने स्लिप किया उसके बाद तीन फंदे हम यहां पर उल्टे हैं तो यहां पर देखिए किस तरह से एक बार ऐसे बनाया फिर दागा अपनी साइड को किया फिर इसी फंदे में से एक बार और एक जाली डाली एक फंदा यहां पर बुन लिया तो यह तीन हो गए इसको अभी छोड़ना नहीं है फिर दागा अपनी साइड को किया यह चा इस तरीके से ये होगे हमारे चार यहां पर और उसके बाद यहां पर देखेंगे आप एक, दो, तीन, चार, पांच, छे और यह साथ, एक फंदे मैंसे हमने साथ फंदे यहां पर बना लिए, उसके दागा अपनी साइट को करना है, और आगे तीन फंदे आपने उल्टे बु दागा अपनी साइट को किया, दो और यह तीन फंदे हमारे होगे, फिर दागा अपनी साइट को किया, चार और यह पांच, फिर दागा अपनी साइट को किया, फिर यह छे और यह साथ, यह टोटल साथ फंदे फिर से हमारे यहां पर बन गए तो इस तरीके से हमने यह बनाने हैं, अब यहां फिर से हम आगे अपनी तरफ को करेंगे धागा और तीन फंदे यहां पर उल्टे बनेंगे, फिर धागा पीछे करेंगे, इसमें से फिर हम साथ फंदे यहां पर बना लेंगे, तो एक, दो और यह तीन, फिर धागा अपनी सेट को, चार और पांच, फ पिर आगे हम बताते हैं आपको तो हम अब लास्ट में पहुंचके तो ये देखिए लास्ट में हमारे तीन फंदे बचते हैं तो तीनों को हमने ऐसे उल्टा बुन लेना है अब फ्रेंट सीधी साइड से हमारी ये सिलाई खतम होगी पहली अब दूसरी सिलाई है देखिए तो ये जो फंदे हमने उल्टे बुने हैं इनको हमने सीधा बुनना है उल्टी साइड पे तो ये तीन फंदे हमारे सीधे दागा अपनी साइड को अब ये जो साथ फंदे हमन और ये 7, इस तरह से ये 7 फंदे उल्टे, अब ये 3 फंदे सीधे, अब इसी तरह से आगे रिपीट करते जाएंगे, धागा अपनी सेड को 7 फंदे उल्टे, जो एक साथ बुने है ना, इनको हमने उल्टा बुनना है, तागा पीछे, 3 फंदे सीधे, थागा अपनी सेड को 7 फंदे उल्टे, इसी तरह से आप ये सारी स्लाई जो है इसको, ये वली सेकिंड रो जो है, इसको आप ऐसे रिपीट करते जाएंगे, इसमें कोई जाली नहीं पड़ेगी, बस जितने फंदे अभी बढ़ने हैं, ये हम लेंथ आपको चाहिए, कम चाहिए तो कम बुन लीजिए, ज्यादा चाहिए तो ज्यादा बुन लेजिए, तो मैं ये बुन लेती हूँ, फिर आगे आपको दिखाते हूँ कि किस तरह से ये सलाई पहले कंप्रीट करती हूँ, फिर एक बार शेयर कर देती हूँ आपको, फ पहले फंदे को ऐसे slip करेंगे सीधा और, उसके बाद यह तीन फंदे उल्टे बुनेंगे, ध़ागा हम पीछे करेंगे और, जो साथ फंदे हैं, उनको हमने सीधा बुनना है, तो हमने इसी तरह से बुनते जाना है जैसे हमने second row बुनी उल्टी side से बैसे बुनना है हार बार और जैसे हमने first row बुनी sorry first row में तो हमने एक में 7 बनाये थे अब यह देखे यहां से जो यह 7 फंदे हैं इनको हमने सीधा ही बुनना है तीन उल्टे फंदे उसके बाद ये आगे के फंदे जो हैं तीन उल्टे हैं सीधी साइड से धागा पीछी करेंगे और साथ फंदे हम सीधे बुनेंगे तो इनको हमने बार बार बुनना है देखे इसी तरह से repeat करते जाएंगे तीन फंदे अब उल्टे और साथ फंदे सीधे बस ऐसे ही हमने बनाते जाना है और उल्टी साइड से आपने तीन फंदे जो हैं वो सीधे बुनने हैं और सात फंदे जो हैं वो उल्टे बुनने हैं बस उसी तरह से आपने बुनते जाना है तो फ्रेंट्स ये देखिए इतना हमारा हो गया है और फ्रेंट्स ये टोटल हमने यहां पे 10 रोज बुनने हैं 10 सलाईया हमने बुनने हैं ये टोटल जो यहां से 1st से लेके 10 तक तो अभी हम इनको गिन लेते हैं कि कितनी हुई है ये तो 1,2,3,4,5,6,7,8 सलाईया ये हो गई है एक उल्टी साइट से और एक सीधी साइट से और सलाई लगेगी तो 10 सलाईया हमारी हो जाएंगी तो फिर हम इसके बाद इसको लास्ट में आपके साथ शेयर करते हैं कि कैसे इसको वाइंड आफ करना है इसकी हो गई 10 रोज कमप्लीट अब हमने इसको ये सारी सलाई उल्टी उल्टी बना देनी है इसको अब हमने क्लोस करना है तो नीचे एक बॉडर जैसा बन जायगा तो यहां पे देखए पहले फंदे को पल्वाइस लिट करेंगे और बाकी फंदे को हमने सब अल्टा-उल्टा बनना है अब सीधी साइट से भी उल्टा और उल्टी साइट से भी उल्टा इसी तरह से आप इसको बुनें तो इस तरह से न हमने दो लाइने यहाँ पर बीट्स की बनानी है परल की दो लाइने यहाँ पर आने चाहिए जिसे यह लाइन जा रही है न इसी तरह से हम अब एक साइट उ सीधी साइट पर आएंगे तो टोटल चार सलाइयां हमने इसी तरह से बुन्हें उल्टी-उल्टी करके दोनों साइट से देखिए अब इसकी होगी चार सलाइयां कमप्लीट अब हमने इसको वाइंड आफ कर देना है तो यहां से देखेगा हमने वाइंड आफ करने के लिए यह दो फंदे हम एक साथ लेंगे यहां पर इस तरह से दो का एक करेंगे फिर इस फंदे को इसके साथ लेंगे दुबारा से फिर दो फंदे हो जाएंगे हमारे तो फिर ऐसे दागा खीचके फिर दो का एक करेंगे फिर से इस फंदे को सलाइप डालेंगे और अगले फंद कि इजी है यह बहुत ज्यादा दो का एक करना है बस इस तरह से वाइंड आफ करें और जैसे दूसरी तरह से करते हैं तो फिर वह थोड़ा टाइट सा हो जाता है ऐसे बिल्कुल अच्छे से आएगा लूज सा आएगा थोड़ा बिल्कुल हलका सा हलके लाइट लाइट सा देखिए यह हमारा यहां पर सारा देखिए फंदे हमारे यह हमने बंद कर दिया सारे फंदे घटा दिया यहां पर सारे फंदे हमने बंद कर दिया यहां पर तो यह जो धागा है ना इसको अब हम थोड़ा लंबा काट लेंगे यहां पर क्योंकि यहां से ही योग पाट तक हम इसकी sly करते हुए चले जाएंगे तो यह हमारे लिए यहीं से हमें जोड़ना नहीं पड़ेगा तो यहां से मैंने धागा यह काट लिया और एक यह जो फंदा हमने लास्ट फंदा यहां पर चोड़ा है ना इसके अंदर से इसको ऐसे निकाल लेंगे तो यहां पर एक अब मैं आपको यहां पर यह बताना चाहती हूं कि बाजवा मैंने दोनों बना ली तो वो मैं यहां पर आपके साथ पहले यहां पर शेयर नहीं किया दोनों किसी बज़ा से मेरे को वीडियो नहीं बना पाई पहले में तो मैं अभी आपको यहां पर बता देती हूं कि यहा यहां पर छोड़ दिया था फिर उसके बाद इस तरफ को बनाते हो चले गए हम आगे फिर हमने यहां इसके बाद सलाई पे न यह बाजुगां वाले फंदे जो हैं वो सारे सिंगल सलाई पे ले लिए यहां से फिर हमने इस बाजुगां कंप्लीट किया भी तो यह फ्रिल की यहीं से ही इस सैड को जाना है यहां तक देखिए यह सलाई हमारी चली हुई है यहां से यहां से चली हुई है यह सलाई इस सैड से तो यहां तक बुनाई हो गई थी अब हमने यहां से स्टार्ट करना है यहां से यह जो फ्रेंट पार्ट है इस सैड वाला फ्रेंट कर देती हूं कि किस तरह से हमने इसको जोड़ना है वैसे मैंने पहले भी बहुत सारी वीडियो डाली हैं जो गले से स्टार्ट किये हैं स्वेटर तो उनको भी आप देख सकते हैं अगर आपको पसंद आए तो देख लेना आपकी कोई हैल्प हो सके उनसे तो यहां पर अब हम नोट लगा लेंगे तो यहां से हमने इसको शुरू कर लिया और इस धागे को मच्छी तरह से इसी में ही सेट करते हो चल जाएंगे अब हमने कोई भी फंदा नहीं बढ़ाना इसमें बस जो डिजाइन चला हुआ है न हमारा आगे वो डिजाइन हम यहां पर बनाते हो बाकी फंदे ऐसे सिदे सिदे बुन लेंगे और इनको जॉइंट कर लेंगे सारे जो नीचे का पार्ट है उसको एक साथा बम बुनेंगे यहां पर तो यहां से ऐसे पुनाई करते हुए यह हमारा डिजाइन आगे यहां पर दो फंदे उल्टे हैं यहां पर दो नॉर्मल फंदे उल्टे और तीन फंदे यह सीदे आएंगे अभी इन पर डिजाइन ने डलेगा उसके बाद आगे दो फंदे फिर से हमारे उल्टे हैं तो यहां पर फ्रंस देखे अब हमने यहां काज भी बनाना है एक button hole बनाना है तो यह हम सीधा बनेंगे उसके बाद यहां पे देखे मेने ना और यह जो फंदे और इन्हाँ बनाना सीधर है और इनको आप performs is को इस तरह से हम उतार लेंगे अब यहीं से हम ओड़ जाएंगे तो इस इनी को ही न ऐसे अब मैं यहां से बनाती हुई न यहां पर आती हूं फिर आगे यहां से हम ऐसे जोड़ लेंगे इसको सारे को अब यहां पर हमने कोई फंदा नहीं बढ़ाना इसको बिल्कुल सिंपल बनाना हैं यहाँ पर क्योंकि हमारे पास अलरड़ी फंदे हो फूरे हैं तो यह इस ने üç century बाके बनाता Sul जाली डाली वो बुन लिया हमने यहां पर एक पटन होल हमारा क्रेट हो गया बाकी ऐसे ही यह हैं तीन यह उल्टे फंदे आएगे जो डिजाइन के हैं हमारे बाकी फंदे जो हैं उनको सिदा सिदा बुनते हुए यहां तक पोचना है हमने आगे तक देखिए अब आगे हम यहां पर जो हमारी बाजू का जॉइंट है फ्रंट पार्ट से सारे फंदे हमने यहां से यहां तक बुन लिये अब यहां से इस फंदे को भी हमने ऐसे ही जॉइंट कर लिना है यहां पर यहां पर हमने कोई फंदा नहीं बढ़ाना क्योंकि हमारे पास बहुत सारे फंदे हैं तो बहुत ज़्यादा लूज हो जाएगा ऐसी बस इनको बाकियों को सीधा से दबुन लेंगे और जो अगली साइड आएंगे इस बैक पार्ट जो है हमारा इसको बुनने के बाद जब फिर से फ्रंट के पास आएंगे तो उसको भी हमने ऐसी ही बुन लेना है और अब इसकी लेंथ कंप्लीट होने तक न हम ऐसी ही बुनते जाएंगे बस बटन पट्टी का ध्यान रखेंगे और जो डिजाइन डाल रहे हैं हम उसका ध्यान रखेंगे बाकि कि सारे फंदे न यह देखिए जब यहां पर आएंगे तो इनको भी हम इसी तरीके से यहां पर जॉइंट करेंगे इस तरह से तो यह सारा बैक और होंगी कि मैंने इसकी लेंद जो है वो कितनी बनाई है यहां पर तो यह मैं ऐसी भून लेती हूं बहुत सिंपल है सीधा सीधा है जब एंड में पहुंचेंगे नीचे इसकी लेंद कंप्लीट हो जाएगी उसके बाद हम इसमें फ्रिल भी लगाएंगे तो वह लेंद ना आप अपने हिसाब से डिसाइड कीजिएगा कि आपको कितनी लेंच चीए आपके बच्चे के हिसाब से अगर बच्चा चोटा है मैं बनारी हूं दो से तीन साल तक के बच्चे का है यह अगर बच्चा इससे चोटा है ना तो आपको थोड़ी चोटी बनानी चीए कम फंद डालें तो आपकी इससे छोटे बच्चे का बन जाएगा और अगर बड़े का बनाना है इससे बड़े का बनाना है तो और जादियन डाल लीजिए तो आपका बड़े बच्चे का बन जाएगा तो अब फिर मैं यह बना लेती हूं यहां तक तो यह देखिए हम पहुंचके यहां पे और यह है हमारा फ्रेंट पार्ट तो इसको भी हमने अब यहां पे इस तरह से साथ बुनना शुरू कर देना है इसी तरह से तो देखिए फिर हमारा ये ना चैकट तियार हो गया ये देखिए बाजू इसमें तो हमने फ्रिल लगान आपको बिता दी थी और नीची का जो पोर्शन है वो मैंने बना लिया ऐसे ये देखिए दोनों बाजू रडी हो गई है और इसकी फ्रिल भी आपने देख ली थी ठी तो इसका आप में मेजरमेंट आपको दे देती हो और नीची की फ्रिल है वो हमने वैसी बनाई जैसे हमने बाजू बनाए थे उसी तरह से हमने ये फ्रिल नीचे इसकी बनाई है ये देखिए तोनों सेट से इसकी लेंध हम जादा नहीं रखेंगे क्योंकि जो हमने फ्रॉ भी करीबન तो यह पोंग सुङ्टर भी मत्ती में सब्सक्ते। सब्सक्राइब देखें और दख़ित कि साधुaya कुण अब दिदू धुक्यूकरन केLike। उसके बाद मैंने इसको यहां पर बनाया यह चार इंच के करीब मैंने बनाया और तो यहां पर यही 1.5-2 इंच के ध्याणाले बनाई कोई ऐसा नहीं है कि टाइट रहेगी और यहां पर बाजु की जो टोटल lending है वो मैं बताते हूं आपको यह देखके यहां पर यह नो इंच के न इसकेबाद यहां पर आगे जु है वह दो यह देवर दो इंच के करीब जो हमारी न रेड़, पॉने दो इंच के करीब These, कि यहां पर जो जैकेट है इसकी टोटल एंथ आई है ये भी 11 इंच ही आई है ये देखिए 11 इंच के करीब है ये जितनी बाजु है उतनी ही है ये भी तो इसको मैं अब आपको लगा के दिखाते हूं कि यह हमने किस तरह से इसको पहणा नहें इसमें चार जो है वो बटन आप इसको ट्राइ कर सकते हैं और अगर आपको पसंद हो तो प्लीज वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करें तो फिर मिलते हैं एक और वीडियो में जल्दी ही थैंक यू और इस फ्रॉक का वीडियो जो है वो जा चुका है जिस इसको आप मेरे चैनल पे जाके देख सकते हैं जिसका लिंक में आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी और इसको आप जरूर ट्राइ करना और वीडियो को शेयर भी जरूर करना